आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, प्रश्न है, डायाफ्राम को रुधिर ले जाने वाली वाहिनी का नाम है। तो दोस्तों, प्रश्न में हमसे पूछा गया है कि डायाफ्राम को रुधिर ले जाने वाली वाहिका का नाम क्या है। तो दोस्तों, पहले हम यह जान लेते हैं कि डायाफ्राम क्या होता है। ठीक है, डायाफ्राम क्या होता है। ठीक, तो दोस्तों डायाफ्राम जो है यह पेशियों का बना एक मांसल पट्ट होता है। किसका बना? पेशियों का बना हुआ। ठीक है, पेशियों का एक मांसल पट होता है या मांसल पट्टिका होती है। ठीक है, मांसल पट यानी कि जो दो भागों को विभेद करता है पट होता है, जो उदर गुहा, ठीक है, उदर गुहा व वक्ष गुहा, कौन सी गुहा? उदर गुहा और वक्ष गुहा को क्या करता है? अलग करने का कार्य करता है। क्या करता है? अलग करता है। कौन अलग करता है? जो डायाफ्राम होता है वह हृदय, वो उदर गुहा व वक्ष गुहा को अलग करने का कार्य करता है। ठीक, और डायाफ्राम को रुधिर जो होता है, ठीक है, डायाफ्राम को रुधिर, ठीक है, यानी कि रक्त किसके द्वारा पहुंचाया जाता है? तो दोस्तों जो फ्रेनिक धमनी होती है, कौन सी धमनी? फ्रेनिक धमनी, वह क्या करती है? रुधिर को रक्त पहुंचाती है। ठीक, तो दोस्तों हमें यहाँ पर निम्नलिखित चार विकल्प दिए गए हैं, जिसमें पहला दिया गया है कोडल धमनी, दूसरा है फ्रेनिक धमनी, तीसरा है स्प्लीनिक धमनी और चौथा और आखिरी विकल्प है रीनल धमनी। तो दोस्तों अगर हम पहले विकल्प की बात करें यानी कि कोडल धमनी, तो दोस्तों कोडल धमनी रुधिर को रक्त पहुंच, जो डायाफ्राम होता है उसे रक्त पहुंचाने का कार्य नहीं करती है। दूसरा दिया गया हमें फ्रेनिक धमनी, तो दोस्तों जो फ्रेनिक धमनी होती है यह डायाफ्राम को रक्त पहुंचाती है। किसको रक्त पहुंचाती है? डायाफ्राम को। ठीक है, और तीसरा दिया गया है स्प्लीनिक धमनी, तो दोस्तों जो स्प्लीनिक धमनी होती है वह स्प्लीन यानी कि जो प्लीहा होती है, क्या होती है? प्लीहा होता है, उसे रक्त पहुंचाने का कार्य करता है। और चौथा और आखिरी विकल्प है रीनल धमनी, तो दोस्तों जो रीनल धमनी होती है वह वृक्क में पाई जाती है। किसमें होती है? वृक्क में। तो दोस्तों हमने देखा कि जो डायाफ्राम होता है, ठीक है, डायाफ्राम को रुधिर पहुंचाने का कार्य फ्रेनिक धमनी करती है। इस आधार पर हम कह सकते हैं कि उपरोक्त चारों विकल्पों में से जो दूसरा विकल्प है वो हमारे प्रश्न का सही उत्तर है। आशा करता हूं दोस्तों आपको यह उत्तर समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।